पिछले कुछ समय से पंजाब कांग्रेस लगातार चर्चा का केंद्र बनी हुई है। वजह थी मुख्यमंत्री अमरिंदर और नवजोत सिंह सिद्धू की लड़ाई और नजदीक आता विधानसभा चुनाव। विधानसभा चुनावों से ठीक पहले पार्टी के दो दिग्गजों के बीच की तल्खियों से साफ हो गया कि राज्य में पार्टी मुश्किल में है। इसके बाद कांग्रेस हाईकमान सक्रिय हुआ। कैप्टन और सिद्धू से कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने अलग अलग मुलाकातें की और उनके बीच की दूरियां कम करने की कोशिशें शुरू की। अब इसे लेकर पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश रावत ने बड़ा ऐलान किया है। तो क्या कैप्टन और सिद्धू के बीच हो गई है सुलह? देखिए ये रिपोर्ट।
पंजाब में कैप्टन बनाम सिद्धू की लड़ाई अब समाप्त होती दिख रही है। सिद्धू की जुबान और सोशल मीडिया पर हो रहे ट्वीट दोनों के तेवर बदल चुके हैं, जो संकेत दे रहे हैं कि सिद्धू जो चाहते थे वो उन्हें मिलने का भरोसा दे दिया गया है। इसके बाद उनके कांग्रेस छोड़ने की अटकलों पर भी विराम लग गया है। पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश रावत ने तो यहां तक दावा कर दिया कि कैप्टन और सिद्धू के बीच कोई लड़ाई थी ही नहीं, कुछ मतभेद थे जो सुलझा लिए गए हैं। दोनों पंजाब के हित की बातें करते रहे हैं। हरीश रावत ने साफ कर दिया कि पंजाब विधानसभा चुनाव कांग्रेस Captain Amrinder Singh के नेतृत्व में लड़ेगी, यानी चुनाव जीतने की सूरत में Captain Amrinder Singh ही पंजाब के मुख्यमंत्री बनेंगे। वहीं अभी तक कैप्टन से नाराज चल रहे सिद्धू को कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के संकेत भी रावत ने दे दिए। पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष सुनील जाखड़ जल्द ही इस्तीफा दे सकते हैं। Captain Amrinder Singh भी इसके लिए तैयार हो गए हैं, जबकि इससे पहले अमरिंदर सिंह लगातार किसी गैर सिख को प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने की मांग कर रहे थे, जिससे सिद्धू के लिए मुश्किलें खड़ी हो रही थी। वहीं रावत ने बताया कि चर्चा के दौरान कैप्टन और सिद्धू दोनों ने माना है कि अभी उनका साथ रह के लड़ना ज्यादा जरूरी है और दोनों के शिकवे अब दूर हो चुके हैं। बता दें कि पंजाब में कांग्रेस की सत्ता आने के करीब एक साल के बाद से ही कैप्टन और सिद्धू के बीच मतभेद शुरू हो गए थे। 2017 के विधानसभा चुनावों के पहले जब सिद्धू ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की थी, तब उनके मन में खुद के लिए एक बड़े ओहदे की उम्मीद थी, लेकिन बाद में उन्होंने खुद के लिए कैप्टन को इसमें बाधा के तौर पर पाया। लाइव की रिपोर्ट।